ओम नमा शिवाय शुद्ध जेष्ट मार्श शुक्लपक्ष मंगलवार सश्टी तिफी सुबह 6 बच कर 45 मिनट तक लगी रहेगी तद पस्चात सप्तमी तिफी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा दिन भर पूर्वा फालगुनी नक्षतर में चलते रहेंगे जिसके नक्षतर स्वामी शुक्र देव है आज के जन में जातक सुन्दर, तेजस्वी, गंभीर, दानी और स्वाभिमानी होते हैं ऐसे जातक उधार हिदय वाले, इमांदार, संगीत प्रेमी, नाटक तथा, फिल्मों में रूची रखने वाले, बहुमुल लिवस्तरों और आभुशनों के प्रेमी भी होते हैं ऐसे जातक शेयर, लाटरी, इत्यादी का सौक रखने वाले, अपनी इच्छाओं की पूर्ती करने में समर्थ, धार्मी कारियों में सहयोग करने वाले और उच्च अभिलासी भी होते हैं जदि सहयोगी लगन रहा, शुक्र और सूरी की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी सिंग राशी में ही चलते रहेंगे आज के जन्मे जातक पिता के लिए भागिशाली सिद्ध होते हैं मेश राशी वाले जातकों को कारे छेतर की अनकूलता मन मुताबिक बनी रहेगी नए लोगों से संपर्क होंगे, लाभ के नए आउसर सामने आएंगे साजेदारी सफल रहेगी, बच्चों की जिम्मेदारियां पूरी होंगी और आठिक लाभ हुआ सहयोग मिलता रहेगा मगर कुछ मामलों में आज का दिन चिंता को बढ़ाने वाला होगा योजनाएं बलवती होंगी, लेकिन काम करने की गती प्रभावित होगी आला से पुरधान मानसिक्ता संभावित है, मगर अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा बिद्याख्यों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा खान पान में सावधानी बरते हैं, पुरानी दिकतों की पुनरावृत्ती संभावित है ब्रिश राशी वाले जातकों को कारे छेत्र से मानसिक संतुष्टी मिलेगी और मन मुताविक काम होते रहेंगे दिर्ष रिच्छा सक्ती और उत्साह में बिद्धी होगी, मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव संभावित है योजनाओं को लागू करने में सफलता मिलेगी, कुछ रुके हुए काम भी संभन हो सकते हैं बच्चों के विशे में आत्मिश्वास बढ़ेगा और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग और सफलता मिलेगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बरकरार रहेगी मगर स्वात संभन्धी आवस्षक सावधानी बनाए रखे मिथुन राशी वाले जातकों को अपनी दिड़िच्छा सकती और आत्मिश्वास का पूरा सहयोग मिलता रहेगा कारियोजनाओं को सुचारू ढंक से पूरा करने में परिवारी जनों और सहयोगियों के पेरना बनी रहेगी नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव और साजेदारी सफल रहेगी आर्थिक लाख सामाने तयार रहेगा बिद्याथियों के लिए आज का समय अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी साशन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा किसी महतुप्रून काम के पूरा होने से सामाजी परतिष्ठा में बिद्धी होगी और नीजी संबंध प्रगाड होगे करकराश्ट के जात्कों के लिए आज का दिन धन संबंधी मामलों पर केंद्रित रहेगा और आर्थिक लाव के बैकल्पिक मार्गों की मानसिक्ता बनी रहेगी आप अपने कारेच्षेत में सफल रहेंगे और साज्यदारी सफल रहेगी भागेवस नई वजनाओं के प्रस्ताव भी आ सकते हैं नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बच्चों के मामलों में मानसिक दवाव महसूस होगा विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा होगा भावनात्मक गड़बड़ी संभावित है आपसी संबंदों का ख्याल रखें और स्वास संबंदी मामलों में साउधानी रखनी चाहिए सिंग राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन आपके दिर रिच्चा सकती और आत्मिस्वास को बढ़ाने वाला होगा आठिक लाव की स्थिती और बढ़ सकती है अपने अतिरिक तुर्जा का इस्तेमाल रचनात्मक कारियों में करते जाएं लाव मिलता जाएगा साजे दारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिसको आप लागू कर सकते हैं मित्रों का सहयोग बना रहेगा विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी बुजुर्गों का आशिरवाद और पारिवारिक प्रेणा मिलती रहेगी मगर स्वास संबंधी आवस्यक सावधानी बनाए रखे कन्या राशी के जातकों के लिए अनावस्यक धन खर्च और नकारात्मत विचारों के उतार चगाव का संकेत मिलता है मगर ब्यावसाई कुन्नती का दोर जारी रहेगा मित्रों और सहयोगियों से सकारात्मा प्रेणा मिलती रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी लाबदायक रहेगी और आर्थिक सहयोग मिलता रहेगा बिरोधियों से सावधानी अपेक्षित है अध्यन अध्यापन के लिए आज का दिन सामवानी रहेगा प्रयास जारी रखें खान पान में सुधार और पेट संबंधी समस्याओं से सावधान रहें तूला रासी के जात्कों को आर्थिक लांग की इस्तिती बनी रहेगी और आये सम्बंधी नए बिकल्प तैयार होंगे चंद्रमा का शुक्र के नक्षत्र में होना सहयोगी प्रिष्ट भूमी तैयार करेगा मगर अपनी कार्योजनाओं में सावधानी अप्यक्षित है नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सरकारी सहयोग और उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता के छेत में सफलता संभावित है वाद विवाद और नकारात्मक विचारों वाले दक्तियों से दूर रहे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा जिश्चेक राशे वाले जातकों की कारे छेत के पर सक्रियता बढ़ेगी और नई कारी योजनाव के स्टीजन की मानसिक्ता बनेगी कारे छेत से अधिकार्ईयों का सहयोग मिलता रहेगा संभन्धित मामलों में यात्रा भी संभावित है रुके हुए काम संबंध होंगे, ब्यावसाइक योजनाव के नय प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लावजायक रहेगा संतान संबंदी मामलों में खर्ट संभावित है, नय रिस्तों का प्रस्ताव मिल सकता है, पारिवारिक प्रेणा मिलती रहेगी नकारात्मक विचारों वाले लोगों से दूरी बना कर रखें और दिन चर्या में खान पान को संतुलित रखें धन्नु राशी वाले जातक आज हर मामले में अनकूल महसूस करेंगे आपकी कारिवुर्जा अधूरे बड़े कामों को निप्टाने के प्रती केंधित रहेगी और रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे मगर आर्थिक मामलों में लेन देन में सावधानी रखें हाला कि आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा द्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू ढंग से चलता रहेगा साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन अनकूल है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान गएगा संतान पक्त से सुखत समाचार मिल सकता है नीजी समन प्रगाण होंगे और पारिवारिक दायतु की पूर्टी होगी मकर राशी वाले जात्कों के मानसिक भ्रम का दौर समाप्त होगा और व्यप्तिगत प्रतिष्ठा में ब्रिध्धी होगी मंगल का उत्साह और गुरु की प्रिरणा से उन्नती में सहयोग और आर्थिक लाद्मे ब्रिध्धी मिलती जाएगी मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियाद मिश्वास में बढ़ोत्तरी होगी चंद्रमा के आठोए घर में चलने की वज़ा से मन में अनावसक चिंता, कुछ कामों में रुकावट और भैग रस्तता संभावित है मगर सिक्षा प्रतियोगिता में सहयोग मिलेगा अपने स्वास पर आवसक सावधानी बनाये रखें और वहान सावधानी से चलाएं कुम्भराशी के जात्कों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा आठिक पक्ष के विकास और साजेदारी के प्रतियोग मिलेगा मगर स्वास संबंधी उतार चड़ाव संभावित है ब्यावसाई का न्कूलता बनी रहेगी देड़ विस्वास और कारे चमता में विद्धी होगी सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा बिरोधियों से सावधानी अपेक्षित है शिक्षा प्रतियोगिता में मेहनप करनी पड़ेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा परिवार में हर्स और प्रसन्दा का माहौल बना रहेगा मीन राशी वाले जात्कों के लिए स्वास्त संबंधी मामलों में सावधानी और नकारात्मक विचारों के प्रतिमान सिक्ता बनेगी आर्थिक लेंदेन के प्रति सावधानी अपेक्षित है मगर आर्थिक लाव मिलने से मन में उर्साह और व्यावसाईक योजनाओं को बढ़ाने की प्रेरणा मिलेगी अधिक जोखिम वाले काम करना उचित नहीं होगा नए ब्यावसाईक रिष्टों और सरकारी काम का अज से लाव संभव है विध्याथियों के लिए आज का समय संघर सुहरा होगा मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें और संबंधों में मधूर्ता बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे होम नमाश शिवाए